सभी स्टेटमेंट्स को अपना कंप्लीट करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है हमारा probability of event plus probability of event not E is equal dash, यानी कि यहाँ पर कहा गया है कि किसी भी इवेंट की प्रोबेबिलिटी और किसी भी इवेंट के ना होने की प्रोबेबिलिटी का सम क्या होता है। जैसा कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में बताया था कि फार्मूला बताया था सेकंड वाला probability of E plus probability of not E, not E को बार से डिनोट करते हैं, इज इक्वल्स इसका सम क्या होता है हमारा वन, तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे अपना वन। अब ऐसे ही सेकंड स्टेटमेंट है हमारा the probability of an event that can not happen is dash, यानी कि किसी भी इवेंट की ऐसी प्रोबेबिलिटी जो हुई नहीं है, यानी कि जो प्रोबेबिलिटी हमारी आ, होने के बिल्कुल ना चांसेस हैं वो क्या होती है हमारी। इसके लिए भी मैंने इंट्रोडक्शन में एक एग्जांपल बताया था, जैसे कि हमारे पास एक बॉल के अंदर थ्री एक थ्री मार्बल्स हैं और वो तीनों ही रेड कलर के हैं। अब अगर कहा जाए कि इस बाउल के अंदर से ब्लैक कलर के मार्बल को निकालो तो ब्लैक कलर का तो मार्बल इसके अंदर है ही नहीं, तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी हमारी ज़ीरो, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा ज़ीरो। एंड आगे क्या लिखा है, such an event is called, इसको इस इवेंट को क्या बोलते हैं हम अपना इम्पॉसिबल इवेंट, तो यहाँ पर हम लिख देंगे इम्पॉसिबल इवेंट। आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है, आप जब कभी भी मैथ्स का कोई भी चैप्टर करें तो उसके लिए इंट्रोडक्शन वाली वीडियो को हमेशा देखा करें ताकि आपके कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो सकें। वैसे तो मैं हर एक सिचुएशन के लिए, हर एक स्टेटमेंट के लिए सारे ही कंसेप्ट क्लियर कर रही हूँ, मगर फिर भी आप हमेशा इंट्रोडक्शन वाली वीडियो ज़रूर देखा करें। थर्ड स्टेटमेंट है हमारा the probability of an event that is certain is dash, यानी कि जिस प्रोबेबिलिटी, जो प्रोबेबिलिटी का आंसर हमारा सर्टेन होता है तो उस उस जो प्रोबेबिलिटी हमारी सर्टेन होती है उसका इवेंट सर्टेन होता है तो उसका आंसर क्या आता है हमेशा हमारा वन, और हम उस इवेंट को क्या बोलते हैं अपना श्योर इवेंट। तो यहाँ पर हम लिख देंगे श्योर इवेंट। तो इसको भी एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, जैसा कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में समझाया था। यानी कि जो काम हमारा हर हाल में होना है उसका आंसर हमेशा क्या आता है हमारा वन। अब अगर जैसे कि हमारे पास ये एक बॉक्स है और इस बॉक्स के अंदर थ्री ब्लैक बॉल्स हैं और अगर हमसे यहाँ पर कहा जाए कि ब्लैक बॉल की प्रोबेबिलिटी क्या होगी तो ये तो हमारा श्योर इवेंट होगा, क्योंकि इसके अंदर हमारी सारी की सारी बॉल्स कैसी हैं, ब्लैक कलर की हैं। अगर हम किसी भी बॉल को निकालेंगे तो प्रोबेबिलिटी का आंसर क्या आएगा हमारा वन, क्योंकि ब्लैक बॉल आने के चांसेस हमारे वन ही रहेंगे एक बार के अंदर। तो इस ऐसे वाले जो हमारी प्रोबेबिलिटी होती है उन्हें क्या बोलते हैं, उनका आंसर हमेशा वन आता है और इसे कहते हैं हम अपना श्योर इवेंट। अब नेक्स्ट है हमारा the sum of the probabilities of all elementary event of experiment is, यानी कि एलिमेंट्री इवेंट का जो हमारा एक्सपेरिमेंट करके आंसर आता है वो हमेशा हमारा वन आता है। तो इसके लिए भी एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि हमारे पास एक कॉइन है और एक कॉइन के ऊपर एक होता है हेड और एक होता है हमारे पास टेल।
तो पहले ये जान लो कि एलिमेंट्री इवेंट क्या होता है। एलिमेंट्री इवेंट उस इवेंट को कहते हैं जिसका एक बार में एक ही आउटकम आए। तो इसके लिए एग्जांपल क्या है, हमारा हेड है। अगर हम कॉइन है, अगर इस कॉइन को हम एक बार टॉस करेंगे तो एक बार में हेड आ सकता है या फिर टेल ये आएगा, दोनों में से कोई एक चीज़ आएगी। तो एलिमेंट्री इवेंट उस इवेंट को कहते हैं कि जिसका एक बार के अंदर एक आउटकम आए। अब एलिमेंट्री इवेंट का एक्सपेरिमेंट का सम हमेशा हमारा वन होता है। कैसे? हेड आने की प्रोबेबिलिटी का सम क्या होगा, हमारा टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स क्या है यहाँ पर हमारे टू, और हेड कितनी बार है, एक बार। अब ऐसे ही टेल आने की प्रोबेबिलिटी के टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने हैं यहाँ पर हमारे टू, और टेल कितनी बार आ सकता है, एक बार। अब अगर हम इनका सम निकालें दोनों ही एलिमेंट्री इवेंट का, तो one by two plus one by two यानी कि टू, और एलसीएम होकर आएगा हमारा टू, यानी कि दोनों कैंसिल आउट होकर के आएंगे वन, यानी कि एलिमेंट्री इवेंट का जो हमारा एक्सपेरिमेंट का सम होता है वो हमेशा कितना आता है, वन। इस बात को हमेशा अच्छे से हमें ध्यान रखनी है। The probability of an event is greater than or equal to dash and less than or equal to dash. जैसा कि मैंने आपको बताया था कि प्रोबेबिलिटी का आंसर हमेशा हमारा, जैसे कि एक नंबर लाइन है ज़ीरो और वन, तो प्रोबेबिलिटी का आंसर हमेशा हमारा ज़ीरो और वन के बीच में लाई करता है। तो किसी भी इवेंट की जो हमारी प्रोबेबिलिटी होगी वो हमेशा क्या होगी, या तो फिर ज़ीरो के इक्वल होगी या फिर ज़ीरो से बड़ी होगी। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, ज़ीरो। और किसी भी इवेंट की हमारी प्रोबेबिलिटी वन के इक्वल होगी या फिर हमारी वन से कम होगी, तो यहाँ पर क्या लिख देंगे, लेस देन और इक्वल टू वन। जैसे कि मैंने आपको समझाया था कि प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट हमेशा हमारी ग्रेटर देन ज़ीरो और इक्वल टू ज़ीरो होती है, और ऐसे ही लेस देन वन और ग्रेटर देन वन होती है। तो ऐसे ही यहाँ पर हमसे पूछा गया था। अब अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।